स्वागत है आपका हम चैनल के एक नई video में। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जो सिक्सटी एट्थ BPSC prelims का जो एग्ज़ामिनेशन है वो 8 जनवरी 2023 को संभावित था। मतलब BPSC के जो ऑफिशियल कैलेंडर जिसने उसने जारी किया था उसमें 8 जनवरी ही डेट दिया गया था। लेकिन अभी जो बातें निकल के आ रही हैं, जो काफ़ी न्यूज़ चैनल्स में भी था, मीडिया में भी था, उसके अकॉर्डिंग ये बात श्योर है कि ये 8 जनवरी को एग्ज़ामिनेशन नहीं होगा और अभी तक इसका कुछ Notification भी नहीं आया है। तो काफ़ी बड़ा क्वेश्चन तो यही है कि भाई इसका एग्ज़ामिनेशन कब होगा और इसका Notification कब आएगा, क्योंकि जब तक Notification नहीं आया तब तक आप एग्ज़ामिनेशन का कुछ भी नहीं कह सकते हैं ये वो कब होगा नहीं होगा। तो जो Notification का अभी तक निकल के आ रहा है, पहले तो इसको अक्टूबर में ही आ जाना था, लेकिन अब ये अक्टूबर में तो खैर बीत ही गया, तो इसमें तो नहीं आएगा। ये नवंबर लास्ट वीक या फिर दिसंबर फर्स्ट वीक में आ सकता है। नवंबर लास्ट वीक मैं इसलिए भी बोल रहा हूँ क्योंकि नवंबर 14 तारीख को जो है वो सिक्सटी सेवेंथ BPSC का जो रिज़ल्ट है प्रीलिम्स का वो आना है। तो इसके बाद ही कुछ चीज़ें होंगी जो मेरे हिसाब से सही हैं और होना भी वैसे ही चाहिए, क्योंकि बीच में अगर आप ले आते हैं तो आप दोनों ही जगह से डिस्टर्ब कर देते हैं अपने आप को। साथ ही जो इसका पहले जो डेट था, जो काफ़ी लोग इस पर विवाद भी कर रहे थे कि 8 जनवरी को नहीं हो करके ये आगे होना चाहिए, और सही भी है क्योंकि जिसका मेंस है वो लास्ट वीक ऑफ दिसंबर में है, तो जिस कैंडिडेट को मेंस का एग्ज़ाम देना है वो सिर्फ एक वीक के बाद उसको प्रीलिम्स में देना, तो दोनों का जो तैयारी होता है एकदम अलग तरीके से होता है, प्रीलिम्स का भी और मेंस का भी। तो एक जोन से हट करके दूसरे जोन में आना थोड़ा सा मुश्किल होता है, लेकिन लगभग एक मंथ का यहाँ पे आपको गैप मिल जाएगा, तो आप उम्मीद कर सकते हैं कि वो जैन लास्ट वीक में एग्ज़ाम होगा। If not Jan last week then February first week. तो ये जो सबसे बड़ी न्यूज़ है वो फ़िलहाल यही है। उसके अलावा जो strategy video है एक, जिसके लिए आप लोग इस video पे आए हैं, तो strategy भी मैं इस video में आगे डिस्कस करूँगा। तो तब तक आप video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। देखिए प्रीलिम्स जो होता है वो डेढ़ सौ नंबर का होता है, और जैसा कि इस बार हो रहा है कि निगेटिव मार्किंग आएगा, तो खैर उसमें आपको ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, वो वैसे लोगों के लिए है जो तुक्का तगाजा मार के भी मेंस में पहुंच जाते हैं, तो वो आपके लिए नहीं है, आप सिंसियर स्टूडेंट हैं। तो डेढ़ सौ क्वेश्चन आएंगे और डेढ़ सौ मार्क्स के एग्ज़ाम होंगे, लेकिन अभी जैसा सुनने में आ रहा है कि शायद दो सौ मार्क्स के एग्ज़ाम होंगे, तो खैर जो भी है, जो मेन सेक्शन होता है इसमें वो चार होते हैं। इसको बी एस सी एच लिख सकते हैं आप, Bihar special, science, current affairs और हिस्ट्री। मैक्सिमम क्वेश्चन आपको यहीं से देखने को मिलेंगे। तो अगर आप ऐसी तैयारी करते हैं कि आपको थोड़ा सेलेक्टेड पढ़ाई करना है, वैसे ये बहुत मैं सजेस्ट तो नहीं करूंगा आपको सेलेक्टेड पढ़ने के लिए, लेकिन अगर आपको सेलेक्टेड पढ़ना है तो आपको ये चार पे कमांड रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इन चारों के बिना आप एग्जामिनेशन नहीं निकाल सकते हैं।
इसके अलावा जो सब्जेक्ट्स होते हैं वो होता है Mathematics, इकोनॉमिक्स, ज्योग्राफी, पॉलिटी। कुल मिला के आठ सब्जेक्ट होंगे और उससे डेढ़ सौ सवाल होंगे, जिसमें कहा गया है कि इस बार पचास क्वेश्चन जो होंगे वो थोड़े इजी सॉरी मुश्किल होंगे और सौ क्वेश्चन को इजी बोला जा रहा है। अब ये कैसे डिसाइड करेंगे ये वो जाने, क्योंकि जीके के क्वेश्चंस ना अगर आपको आते हैं तो आपके लिए ईजी हैं, नहीं आते हैं तो आपके लिए मुश्किल है। अगर आपको नहीं पता है कि इंडिया का कैपिटल क्या है तो आपके लिए वही मुश्किल है। तो इसी के लिए उसमें कुछ ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। खैर अब ये कैसे डिसाइड करेंगे ये वो जाने, और इसको कैसे वो इम्प्लीमेंट करेंगे ये भी वही जाने। लेकिन अभी जो फ़िलहाल जो बात है वो यही है कि आप अपने आप को जैसी भी आप तैयारी कर रहे हैं करते रहें और अपने आप को आप इस तरीके से रखें कि एग्ज़ाम कभी भी हो आप दे दें। साथ ही जिनका प्रीलिम्स का अभी रिज़ल्ट आने वाला है ऑल द वेरी बेस्ट, आप अच्छे से रिज़ल्ट का वेट करें। साथ ही आप मेंस की भी तैयारी करें अगर आप कट ऑफ के नज़दीक भी हैं, क्योंकि देखिए कभी-कभी क्या होता है कि आप कट ऑफ एक्सपेक्ट कर रहे हैं एक सौ दस आने का, लेकिन सडनली कट ऑफ आ जाता है नाइन्टी फाइव। ऐसा नहीं है कि पहले नहीं हुआ है, बिल्कुल हुआ है। और जो लोग कह रहे हैं कि सिक्सटी सेवन्थ का जो क्वेश्चन पेपर है बहुत ईजी था, तो वो क्वेश्चन पेपर आप एग्जामिनेशन के बाहर ईजी बोल रहे हैं और घर में आकर के आप एक ही क्वेश्चन पेपर को पंद्रह बार देख लिए हैं तो पंद्रहवें बार तो आसान हो ही जाएगा। तो इसी के लिए वहाँ पे प्रेशर अलग होता है, सिचुएशन अलग होता है। तो इसी के लिए आप सिक्सटी सेवन्थ में जो कट ऑफ है, जैसा मैं सुन रहा हूँ और मेरी जो लोगों से बात हुई है कि वो कट ऑफ थोड़ा सा नीचे जा सकता है। अब ये क्या नीचे जाएगा, कितना नीचे जाएगा, इस पर एग्जैक्ट तो किसी को भी नहीं पता है, लेकिन अगर एक अंदाज़ मैं बताऊँ तो मुझे लगता है कि अगर आपको 95 प्लस मार्क्स है, और सही बोल रहा हूँ 95 प्लस अगर आपको मार्क्स है तो आपको मेंस की तैयारी करनी चाहिए। देखिए अगर मान लीजिए आपकी 95 मार्क्स आए हैं, सपोज़ कट ऑफ 99 जाता है, आपका नहीं होगा बेशक, लेकिन अगली बार के लिए आप वेल प्रिपेयर्ड होंगे, आप चार नंबर से ही छूटे होंगे। इनकेस अगर कट ऑफ 105 चला जाता है या 103 चला जाता है और सपोज़ आपको 101 नंबर आ रहा है तो आप दो ही नंबर से चूक रहे हैं, तो अगले बार आप उसको वापस से मैनेज कर लेंगे। तो आप प्रीलिम्स छोड़िए, मेंस पे अच्छे से फोकस कीजिए। और जब प्रीलिम्स एक बार जब प्रीलिम्स आ जाएगा तो 10 दिन 15 20 दिन पहले आप एक बार सब कुछ को रिवाइज़ कर लीजिएगा। ऐसा नहीं है कि आप इम्पॉसिबल है, आप नहीं कर सकते। अगर आपको पंचानवे छियानवे या सौ नंबर आ रहा है तो आपको थोड़ा बेसिक आइडिया तो ज़रूर है कि कैसे क्या करना है नहीं करना है, तो वो चीज़ आप वापस से वहाँ दस दिन पंद्रह दिन बीस दिन में कर सकते हैं। तो अभी इस फ़िलहाल इस video के लिए इतना ही। जैसे कुछ और जानकारी मिलेगी मैं एक नया video ज़रूर बनाऊँगा। और आप इस चैनल को लाइक करें, video को लाइक करें, सॉरी चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you so much for watching and all the very best for your examinations.